हेलो सुपर लर्नर्स, क्या हाल चाल। I really hope कि आप सब एकदम फिट, फाइन और बढ़िया हो। हमने शुरू किया था Class 7 science से चैप्टर नंबर 1, जिसका नाम है living world adaptation and classification, जिसका ऑलरेडी हम लेक्चर नंबर 1 देख चुके हैं। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं ऐड कर दूंगा। और आज हम देखने वाले हैं लेक्चर नंबर 2। तो लेक्चर नंबर 2 में हम क्या-क्या चीजें देखेंगे वो मैं आपके साथ शेयर करता हूं और साथ ही साथ लेक्चर नंबर 2 स्टार्ट भी कर देता हूं। My name is Shubham Jha, an educator by choice, a memory coach and a creative learner. और इस चैनल पे मैं पूरा 7th standard का सिलेबस कवर करने वाला हूं साइंस का, और साथ ही साथ हर एक चैप्टर का एक्सरसाइज भी कवर करूंगा। तो प्लीज मुझे एक बार बता देना कि एक्सरसाइज तुम्हें चाहिए या फिर जस्ट मैं सोच रहा हूं कि कवर करूं। कमेंट करके जरूर बताना और बाकी चैप्टर्स भी देखना मत भूलना, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम, हमने लास्ट लेक्चर में ये वाला सारा पार्ट पढ़ लिया था, ठीक है, यहां तक हमने सब पढ़ा था पेज नंबर 4 के, ठीक है, इस वाले लाइन तक जो भी था हर एक चीज हमने पढ़ा था और हर एक चीज के मीनिंग्स भी मैंने आपके साथ शेयर किया था और आपने नोट्स भी बनाया होगा, ऐसी मैं आशा करता हूँ। अब देखो आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो है एडेप्टेशन इन एनिमल्स। अगर मैं एनिमल्स की बात करता हूं तो एनिमल्स में किस प्रकार का एडेप्टेशन होता है। लास्ट लेक्चर में मैंने आपको एडेप्टेशन का मतलब शेयर किया था आपके साथ कि एडेप्टेशन मतलब होता है खुद को बदल लेना। देखो यहाँ पे एक चीज तुमने बोला है कि make a list of animals in your surrounding. आपके सराउंडिंग में जो भी एनिमल्स आप देखते हो उनका एक लिस्ट बनाओ। Compare the diversity of animal listed by your friends with your list. Discuss the habitats. Habitats मतलब कहां पे रहते हैं, ठीक है, फूड हैबिटेट्स कैसे खाते हैं, ठीक है, कैरेक्टरिस्टिक्स मतलब फूड हैबिटेट्स मतलब जहां पे वो रहते हैं वहां पे खाने पीने का क्या जुगाड़ है उनका, ठीक है, इस चीज के बारे में आपको कंपेयर करना है। फिर आपको कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ बॉडी स्ट्रक्चर, उनके बॉडी, एक मिनट मैं अपने कुर्सी को सही कर रहा था, तो हमें उनके बॉडी स्ट्रक्चर के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करना है, लिस्ट करना है कि भाई उनके वर्टेब्रल कॉलम है या नहीं है। वर्टेब्रल कॉलम मतलब रीढ़ की हड्डी, उनके पास पंख है या नहीं है, गिल्स, गिल्स मतलब देखो जैसे मछली का ये वाला जो पार्ट होता है ना, ये ऐसे यहाँ पे, ठीक है, जिसमें से पानी लेता है वो, उसको हम लोग गिल्स कहते हैं। फिर टेल्स मतलब पूंछ या फिर और भी कुछ, ठीक है। तो बेसिकली क्या करना है, तुम्हें अपने फ्रेंड के साथ ऐसे बाहर जाना है और देखना है एनिमल्स वगैरह, और जो भी तुम नोटिस करते हो उसका एक लिस्ट बनाना और अपना और अपने दोस्त का कंपेयर करके देखना। अब देखो क्या बोला अगला, what differences do you see between the terrestrial. अब टेरेस्ट्रियल मतलब मैंने लास्ट लेक्चर में भी आपको बताया था, टेरेस्ट्रियल मतलब वो जो जमीन पे रहते हैं, एंड एक्वेटिक एनिमल्स। एक्वेटिक मतलब क्या होता है आप मुझे नीचे कमेंट करके बताओगे, लास्ट लेक्चर मैंने शेयर किया था, ठीक है। As compared to terrestrial animals, the skin and body shape of the aquatic animals appears to have undergone changes. अगर मैं जमीन पे रहने वाले एनिमल्स को, और एक्वेटिक का मतलब I hope कि तुमने कमेंट कर दिया होगा, ठीक है, और अगर पानी में रहने वाले एनिमल्स को अगर मैं कंपेयर करूं तो दोनों के बॉडी में ना एक चेंजेस दिखता है मुझे। जमीन पे रहने वाले के मुकाबले जो पानी में रहने वाला है वो उसकी बॉडी में कुछ मॉडिफिकेशन है, देखते हैं क्या है। फिशेस एग्जाम्पल के लिए हम मछलियां ले लेते हैं, फिशेस हैव स्केल्स। बच्चों ये जो तुम्हें पार्ट ऐसे ऐसे दिख रहा है ना मछली के ऊपर, उस चीज को हम स्केल्स कहते हैं, ठीक है। Fishes have scales on the skin and fins on the body, और उनके बॉडी के ऊपर इस तरीके से हमें फिन्स दिखता है। अच्छा ये जो फिन होता है ना बच्चों, ये मछली को तैरने में मदद करता है और टर्न लेने में मदद करता है, ठीक है। Their body tapers towards the both ends like a spindle. इनका जो बॉडी होता है ना वो दोनों ही तरफ ऐसे पतला होते चला जाता है, देखो पतला होते जा रहा है ना, ठीक है, तो दोनों ही तरफ पतला होते जाता है। ये भी इनको किस चीज में हेल्प करता है, तैरने में मदद होती है इससे, ठीक है। Fish breathe with gills instead of nose. अब फिश जो हम लोग कैसे टेरेस्ट्रियल एनिमल जो होते हैं वो नोज से सांस लेते हैं, नाक से, और नाक से छोड़ते हैं, ठीक है। लेकिन मछलियां जो होती है वो गिल्स से पानी लेती है और उस पानी के अंदर का जो भी ऑक्सीजन होता है उसको यूटिलाइज कर लेती है, मतलब ये गिल्स से सांस लेती है, ठीक है, ये बात याद रखना। देयर बॉडी टैपर्स, ये तो बता दिया मैंने तुम्हें। The eyes have transparent eyelids, इनकी जो आंखें होती है उनके जो आईलिड्स होते हैं, जैसे हमारी जो आईलिड है, ठीक है, वो ट्रांसपेरेंट नहीं है कुछ हद तक, लेकिन मछलियों के ट्रांसपेरेंट आईलिड्स होते हैं। They have air bladders within the body to help them afloat. अब बच्चों एयर मतलब तो हवा, ब्लैडर मतलब ऐसी एक जगह जहां पे कुछ स्टोर हो सकता है, ठीक है। तो एयर ब्लैडर होता है इनके अंदर, अंदर हवा के लिए कुछ खाली जगह होता है जिसमें हवा भरा होता है, जिससे क्या होता है ये मछलियां पानी में आसानी से ऊपर तैर सकती है, ठीक है, हल्का हो जाता है इससे वो। Observe the bodies of the frog, duck and tortoise. तो ये क्या बोल रहा है, टॉर्टाइज। तो फ्रॉग मतलब मेंढक, डक मतलब क्या होता है आपको नीचे कमेंट करके बताना, और टॉर्टाइज मतलब भी क्या होता है आपको नीचे कमेंट करके बताना है, ठीक है। अब सवाल तुमने एक नंबर का सवाल पूछा है, तुम्हें इसका जवाब भी ढूंढना है। क्या बोल रहा है, of what use are their legs to this animals. अब मुझे बताओ जो फ्रॉग होगा, तुमने फ्रॉग तो देखा ही होगा, फ्रॉग्स के जो पांव होते हैं या फिर बतख को तुमने देखा ही होगा, ठीक है, या कछुआ तुमने देखा होगा, तो इनके जो पांव होते हैं इनके किस काम आते हैं, अगर तुमने कभी देखा है तो तुम कमेंट करके मुझे बता सकते हो नीचे। What help frogs to breathe under water. अब अगर मान लो एक फ्रॉग है, वो तो पानी के बाहर भी रहता है और पानी के अंदर भी रहता है, तो जब वो पानी के अंदर रहता है तब का छोड़ देता है। क्वेश्चन हमसे ये पूछ रहा है कि हाँ, जब पानी के अंदर होता है, बाहर रहता है उसको छोड़ देता है, जब पानी के अंदर होता है, अंडर वाटर होता है, तो जो फ्रॉग होता है वो सांस कैसे लेता है। Of what use are the long hind legs of the frog. अब जो फ्रॉग होता है उसके पीछे के पांव थोड़े छोटे होते हैं, लेकिन आगे वाला जो पांव होता है ना थोड़े बड़े होते हैं, तो ठीक है, what use are the long hind legs, sorry पीछे वाले पांव जो होते हैं वो बड़े होते हैं, वो किस काम के होता है तुम्हें वो बताना है, ठीक है। Why doesn't a duck get wet in the water, एक डक जो होती है वो पानी में भीग क्यों नहीं जाती है। अब देखो ये बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं और इन सब का जवाब यहाँ पे लिखा हुआ है ऐसे, ठीक है, बट फिर भी तुम थोड़ी अपनी रिसर्च कर सकते हो, गूगल पे इसको टाइप करके सर्च कर सकते हो, ठीक है। देखो क्या बोल रहा है, as the frog and duck have webbed toes. बच्चों वेब्ड टोज मतलब क्या होता है, अब यहाँ पे अगर तुम देख सकते हो तो इसका जो पाँव है वो कैसा है, देखो ऐसे ये इसके लेग्स है, लेकिन इसके बीच में ऐसे कुछ ज्वाइंट है, देख रहे हो तुम, ठीक है, ये कुछ जैसे मेरी उंगलियां हैं मान लो ये, और इन उंगलियों के ऊपर ना ऐसे ऐसे स्किन रहेगा, तो इसको हम बोलते हैं वेब्ड, ठीक है, ये वेब्ड टोज हो गया बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या लिखा है, कि एज द फ्रॉग, मेंढक का भी ऐसा ही होता है, and duck have webbed toes, they can use their legs like oars. बच्चों ओर्स क्या होता है? अगर तुमने कभी किसी को नाव चलाते हुए देखा होगा तो जो बोट चलाते हैं तो बोट चलाने के लिए इस तरीके का इंस्ट्रूमेंट का यूज किया जाता है पानी को पीछे धक्का मारने के लिए, तो उसी चीज को हम ओर्स बोलते हैं। तो ये जो फ्रॉग होता है और ये जो डक होती है, ये भी क्या करते हैं, अपने वेब्ड टोज का इस्तेमाल कर सकती है पानी को पीछे करने के लिए तैरने के टाइम लाइक अ ओर, ठीक है। Water flows of the waxy feather of the birds like duck and water hen. जो वाटर हेन होता है और जो डक होता है उनका जो फेदर होता है वो वैक्सी होता है, मतलब मोम के जैसा उस पर कुछ लगा होता है, जिसके कारण वो उस पानी जो है ना उसके ऊपर से बह जाता है, चिपकता नहीं है, ठीक है, रुकता नहीं है पानी। वेब्ड टोज स्लिपरी, देखो क्या बोला है, वेब्ड टोज, ठीक है, slippery slippery smooth skin and triangular head. जो इनका सर होता है वो भी ट्रायंगुलर होता है, दिख रहा है तुम्हें, ट्रायंगल की तरह है, ठीक है। Triangular head help frogs to swim easily through the water. ये सारी चीजें जो होती है मेंढक को आसानी से तैरने में मदद करती हैं। They can live on the land as well as in water due to their ability to breathe through the skin in water using the and the nose and lungs on the land. इस लाइन का मतलब यह है कि जो फ्रॉग होता है बच्चों, ये क्या कर सकता है, ये जब पानी के अंदर होता है, तुमसे क्वेश्चन पूछा था ना यहाँ पे देखो कि of what help frogs to breathe under water, तो इस सवाल का जो जवाब है वो है स्किन। फ्रॉग जो होता है अपने स्किन की मदद से पानी के अंदर सांस लेता है और बाहर जब आता है तो नाक और लंग्स की मदद से लेता है। एक और सवाल था, of what use are the legs of this animals. अब ये जो भी एनिमल्स थे वो किस चीज के लिए अपने लेग्स का यूज करते हैं बच्चों, पानी में स्विम करने के लिए, ठीक है। Of what use are long hind legs of the frog, तो ये भी क्या करता है, इससे स्विम करता है और जंप मार सकता है लंबे लंबे, ठीक है। और एक और क्वेश्चन क्या पूछा था, why doesn't a duck get wet in water due to its waxy feather, ठीक है। उसका जो फेदर होता है वो कैसा होता है बच्चों, वैक्सी होता है, ठीक है। तो यहां तक ये सारे सवालों के जवाब भी मैंने तुम्हें दे दिए हैं। अब देखो अगला क्या लिखा है यहाँ पे, the typical colours of frog black back. जो फ्रॉग जो होता है उसका जो बैक होता है, मतलब जो पीछे का शरीर होता है उसका जो कलर होता है बच्चों, ठीक है, help them to hide among the grasses. क्योंकि देखो मेंढक अगर तुम देखोगे ज्यादातर ग्रीनिश कलर के होते हैं, तो वो घास के कलर के साथ क्या करता है, खुद को ब्लेंड कर लेता है। ब्लेंड मतलब क्या होता है कि खुद को उसी कलर के जैसे दिखते हैं वो, तो पता नहीं चलता, मिक्स हो जाते हैं, समझ रहे हो, तो आसानी से पकड़ में नहीं आते हैं। Make a list of names of some other amphibians. Amphibian मतलब वो एनिमल्स होते हैं जो लिव कर सकते हैं लैंड पे, ठीक है, as well as in water, पानी में भी रह सकते हैं। जैसे कि सांप होता है बच्चों, जमीन पे भी रह सकता है, पानी में भी रह सकता है। मेंढक होता है, जमीन और पानी दोनों जगह रह सकता है। अब देखो अगला क्वेश्चन है।
Adaptation in forest and grassland animals. तो फॉरेस्ट मतलब जो जंगल में रहता है और ग्रासलैंड जो, जो घास के अंदर छुपे हुए रहते हैं या घास के अंदर रहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे काफी अच्छी अच्छी चीजें हैं जो हमें सीखने को मिलेगा, तो ध्यान से देखते हैं क्या लिखा है पहले। Carnivorous animals like wild dog, fox, tiger and lion have strong legs to run fast and capture their prey. अब यहाँ पे सबसे ये तो एग्जांपल्स तो तुम कर लोगे, क्या है इस एनिमल्स का नाम ये तो तुम समझ जाओगे। अब कार्निवोरस एनिमल्स क्या होते हैं बच्चों? वो एनिमल जो किसी और एनिमल को एज अ फूड खाते हैं, जैसे कि लायन किसी और एनिमल को खाता है तो हम इसको कार्निवोर एनिमल बोलेंगे, टाइगर, ठीक है बच्चों। तो अब देखो वाइल्ड डॉग, अब एक चीज और यहीं पे तुम्हें बताता हूं कि जो स्टोन एज पीपल थे, ठीक है, उन्होंने सबसे पहले जिस जानवर को पाला था वो एक वाइल्ड डॉग ही था बच्चों। तो एक डॉग को सबसे पहले पाला गया था, पालतू डोमेस्टिफिकेशन किया गया था एक एनिमल का। अब देखो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, अब इनके जो लेग्स होते हैं वो बहुत स्ट्रांग होते हैं, क्यों? क्योंकि वो तेज दौड़ सके और उनका जो शिकार है उसको वो पकड़ सके अपने पेट पूजा के लिए। They have claws and their canine teeth are sharp and pointed. इनके जो होते हैं ना बच्चों क्लॉज होते हैं। क्लॉज का मतलब क्या है कि ऐसे जो पांव होते हैं, ऐसे हाथ जो होते हैं ना, वो ऐसे चीड़ फाड़ करने के लिए होता है। और इनका जो कनीन टीथ, कनीन टीथ मतलब देखो ये वाला दांत तुम्हें यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है, ये जो दांत है इसको हम कनीन टीथ बोलते हैं, हमारा भी होता है। तो ये जो कनीन टीथ होता है बहुत शार्प होता है, पॉइंटेड होता है, बाहर की तरफ निकला हुआ होता है कि ये फाड़ करे, चीड़ फाड़ कर सके अपने जो जिस भी चीज को ये खाने वाले हैं, जिस भी जानवर को ये खाने वाले हैं, ठीक है। अब यहां तक क्लियर हो गया। तो यहाँ पे हमने फंक्शन भी देख लिया, मैंने आपको बता दिया। अब देखो अगला क्या लिखा है, टाइगर्स हैव पैडेड पॉज। जो टाइगर्स होते हैं इनका जो पांव होता है वो पैडेड होता है। बच्चों पैडेड से हम क्या बोलना चाह रहे हैं कि इस तरीके से थोड़ा मोटा सा होगा, ठीक है, ऐसा थोड़ा मोटा सा होगा। अब जैसे मान लो कि आ, मैंने अपने हाथ में कुछ ग्लव्स व्लव्स पहन लिया तो मैं आसानी से ऐसे चल सकता हूँ ऐसे आराम से, ठीक है। तो इनके जो पांव होते हैं वो थोड़े पैडेड होते हैं। This enables them to silently walk, stalk, stalk मतलब नजर रखना, their prey and capture it easily. इनके जो पांव होते हैं ना बच्चों वो पैडेड होता है। पैडेड पांव का फायदा क्या है, ये बहुत आसानी से ऐसे ऐसे करके चल सकते हैं और अपने शिकार पे नजर रख सकते हैं, ठीक है, ताका झाकी कर सकते हैं अपने शिकार का और समय आने पे उसमें पकड़ सकते हैं उसको, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। These eyes of predatory carnivores, ठीक है, are located in front of their head. अब प्रिडिक्टरी मतलब जो शिकार करता है, ठीक है, जिसका शिकार हो रहा है वो नहीं, जैसे शेर, तो इसका जो आंख होगा ना वो आगे की तरफ होता है, ठीक है, आगे इस तरफ होता है क्योंकि दूर से भी अपने जो जिसका भी शिकार करने वाला है, ठीक है, ये शिकारी है, ठीक है, और जिसका शिकार होने वाला है, ठीक है, उसको ये देख सके आसानी से, ठीक है। It helps them to spot their prey. Prey मतलब जिसका शिकार होने वाला है, जैसे मान लो ये हिरन, हिरन का शिकार होने वाला है, from a long distance. Clear है? तो ये तो फॉरेस्ट में रहने वाले कुछ एनिमल्स के बारे में हो गए या फिर ग्रास में जो रहते हैं। अब यहाँ पे देखो क्या लिखा है, The eyes of the herbivores. अब बच्चों यहाँ पे हार्बीवोर इस शब्द का मतलब क्या है, वो एनिमल, ठीक है, जिनको कोई और एनिमल खा जाता है, जो घास खाते हैं बेसिकली, ठीक है। ये जैसे डियर ये घास खाता है, गाय घास खाती है, तो इसको हम हार्बीवोर कहते हैं, ठीक है। The eyes of herbivores are below the forehead. इनकी जो आंखें होती है ना, ये माथे के नीचे होती है। इस, इसका कारण क्या है, और दो साइड में ऐसे होती है, ऐसे दो साइड में इधर इस तरफ होंगी। इसके पीछे का कारण ये है, ठीक है, कि ये इनको ना वाइड एंगल विजन देता है, जो हेल्प करता है इनको प्रोटेक्ट करने के लिए प्रिडिक्टर से, जो शिकारी है, जो शिकार कर लेंगे उनसे इनको पकड़, आ, बचने में मदद करता है। वाइड एंगल व्यू मिलता है, ऐसे दूर तक का दिखता है। जैसे तुम्हारा जो कैमरा होगा वो क्या करता है, जैसे अभी देखो मेरा जो कैमरा है, ठीक है, मैं तुम्हें दिखाता हूँ। अब जैसे मैंने जूम किया तो अब तुम्हें खाली मैं दिख रहा हूँ, लेकिन जैसे मैंने ये किया तो ऐसे दूर तक का दिख रहा है तुम्हें, तो इसको वाइड एंगल व्यू कहते हैं, ठीक है। तो उनके जो आंखें होते हैं ना, ऐसे थोड़े दूर दूर होता है, साइड में होता है, ठीक है, ऐसा साइड में होता है फोरहेड के नीचे, तो इसको वाइड एंगल व्यू मिलता है, जिससे अपने आप को बचा सकते हैं, ठीक है। अब देखो, their legs are long and tapering with strong hoofs. अब इसका मतलब क्या है, इनके जो पांव होते हैं ये लंबे होते हैं, ये तो क्लियर हो गया, और टैपरिंग होते हैं मतलब ऊपर से नीचे की तरफ पतले होते हुए आते हैं, ये भी क्लियर हो गया। बट ये स्ट्रॉन्ग हूप्स का मतलब क्या है, तो बच्चों अगर तुमने घोड़ा देखा होगा या फिर हिरन देखा होगा कभी, ठीक है, या फोटो भी देखा होगा, तो नीचे पांव कुछ ऐसा दिखता है, राइट, काला कलर का ऐसा होता है, देखा है तुमने, ऐसा होता है, घोड़े का पांव भी कुछ ऐसा होता है नीचे की तरफ से काला, तो इसको ही हम हूप्स कहते हैं। ये क्या करता है, इनको भागने में मदद करता है, ठीक है, which enables them to run fast, ज्यादा तेज भागने में मदद करता है, टेकिंग अ लॉन्ग लिप, और लंबी छलांग मारने में मदद करता है। लॉन्ग लिप्स का मतलब क्या है, लंबी छलांग। अगला देखो क्या है, their long and freely moving ears can receive sounds from the long distance. इनके जो कान होते हैं ना बच्चों, ये बहुत लंबे होते हैं कुछ हद तक, और ये फ्रीली होते हैं, मूव करते हैं फ्री, जिससे क्या होता है ये दूर से भी आवाज को रिसीव कर सकते हैं, ठीक है। कोई दूर से भी अगर कोई इन पे नजर रख रहा है, इनकी दिशा में आ रहा है, तो इनको पता चल जाता है। Deer and black bucks, black bucks मतलब भी ऐसे ही डियर जैसा ही एक एनिमल होता है जिसके शायद कुछ कुछ में स्टिंग नहीं होता, मतलब इसके जैसा ही एक एनिमल होता है जो जमीन पे रहता है, इसको हम ब्लैक बक कहते हैं, ठीक है। आप गूगल करके फोटो देख लेना, ठीक है। Have colors that merge with their surrounding, their teeth are strong for chewing tough plant material. तो इनके जो कलर्स होते हैं ना, ये सराउंडिंग से कई बार घास में मिल जाते हैं, ठीक है, पता नहीं चलता कि घास के अंदर है। और दूसरा जो इनके जो तीत होते हैं काफी मजबूत होता है, क्यों? क्योंकि ये आ, मजबूत मजबूत से इनका दांत मजबूत होता है, जिससे ये प्लांट का जो टफ पार्ट होगा, ठीक है, प्लांट जो होगा उसका टफ प्लांट को भी ये क्या कर सकते हैं, चबा के खा सकते हैं। अभी देखो एडेप्टेशन इन डेजर्ट एनिमल, मतलब कि जो रेगिस्तान में जो एनिमल्स रहते हैं उन्होंने अपने अंदर क्या एडेप्टेशन किया, अपने अंदर क्या बदलाव लाया है। बहुत सिंपल है, कुछ ज्यादा इसमें दिया भी नहीं है। देखो क्या बोला है, desert is characterised by the sub scarcity of water. तो डेजर्ट जो होता है ना, उसकी खासियत यह है कि वहां पे पानी की बहुत कमी होती है। Hence desert animals have a thick skin to prevent loss of water. तो डेजर्ट के जो एनिमल्स होते हैं उनके जो चमड़ी होती है, जो स्किन होती है, वो काफी मोटी होती है कि उससे ना पानी ज्यादा लॉस ना हो, लॉस ऑफ वाटर ना हो, ठीक है, उनके बॉडी से। Their legs are long with flat and cushioned sole. इनके जो पांव होते हैं वो थोड़े लंबे होते हैं, जैसे यहाँ पे भी तुम देख सकते हो पांव बहुत लंबे हैं। और इनके जो नीचे जो होता है ना सोल जो होता है वो कुशन्ड होता है। कुशन मतलब कुशन की तरह होगा, जैसे मैं तकिया होता है ना उस तरीके से होता है। तो अब इसके पीछे का कारण क्या है कि इनके जो लेग्स होते हैं, सोल्स होते हैं, कुशन्ड होते हैं। अब इससे ना ज्यादा जगह मिलता है। अब मान लो कि अगर लेग्स जो हुक्ड होते हैं, जैसे कि हमारे घोड़े का होता है, तो आसानी से रेत के अंदर चले जाते हैं। लेकिन अब एक कुशन्ड है, ऐसे बड़ा है, ठीक है, तो ये ज्यादा एरिया लेगा ना तो जमीन वो रेत के अंदर नहीं धसेगा, समझ रहे हो ना, रेत के अंदर नहीं जाएगा। Their nostrils are protected by fold of skin. तो इनके जो नोस्ट्रिल होते हैं उसके ऊपर स्किन का ऐसा फोल्ड होता है कि उड़ते उड़ते मिट्टी और रेत जो है वो अंदर ना जाए। आईलैशेस भी लंबे होते हैं, सेम कारण कि रेत वेत ना चला जाए। Rat, snake, spider, lizards and desert live in deep burrows. Deep burrows मतलब खड्डा करके, जमीन के अंदर खड्डा करके रहते हैं ये, ठीक है, during day time and they are active at night. ये डे में तो अपने खड्डे में रहता है, लेकिन रात को एक्टिव होता है क्योंकि रात को धूप नहीं होता, इतने धूप में कहाँ जाएंगे बेचारे, ठीक है। अब अगला देखो, adaptation in animals of snow region. तो स्नो रीजन में जो एनिमल्स रहते हैं उनके अंदर क्या एडेप्टेशन है, तो कह रहा है from the internet download images of animals like yak. Animals जैसे कि याक, इसका फोटो डाउनलोड करो बोल रहा है, करना है तो कर सकते हो, तो वरना छोड़ दो। पोलार बियर, तो ये पोलार बियर है, इसका फोटो भी तुम डाउनलोड करके देख सकते हो, चाहिए होगा तो, ठीक है। हस्क, फिर क्या बोला है, व्हाइट फॉक्स, ये डाउनलोड कर लेना। Silver fox, mountain goat, Siberian husky dog and snow leopard, ये सब डाउनलोड करके आप देखना जरूर, ठीक है। Compare this images with those of similar animals from the tropical forest. तो इनको तुम्हें क्या करना है, कंपेयर करना है उन एनिमल्स को के साथ जो कि किसमें रहते हैं, जो रहते हैं ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में। ये जो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट होता है ना, ये वो जगह होता है ना जहां पे बारिश होता रहता है लगभग, ये थोड़े गीले से जगह होता है और यहाँ पे सीजनल बारिश होता है कुछ जगह पे, या फिर काफी बार आ, लगातार साल भर बारिश होता ही रहता है, रुकता है, होता है, होता है, तो वो ट्रॉपिकल होता है। और यहाँ पे जिसकी हम बात कर रहे हैं वो स्नो रीजन है, जहां पे क्या होता है, बर्फ होता है। तो इससे हमें कंपेयर करके बताना है, ये फोटोज देखना और उनके फोटोज देखना और कंपेयर करना है। तुम ये सब कर सकते हो, यही तो एक्टिविटी होती है ना जो आपको स्मार्ट बनाती है, बाकियों से अलग करती है, ठीक है। अब क्या कह रहा है, अ व्हाइट और silver body colour, long thick hair on the skin are typical characteristics of animals of snowy region. वो how are this useful to them. देख बोल रहा है कि व्हाइट है या फिर सिल्वर कलर होता है, तो अब ये क्या होता है, इनको सेम, जैसे मान लो व्हाइट कलर, स्नो भी व्हाइट होता है और इनका कलर भी व्हाइट होता है, तो वो मिल जाता है, तो दूसरा जो एनिमल है जो उनका शिकार करने आएगा उससे ये बचे रहेंगे, ठीक है। अच्छा, इनके जो लॉन्ग और थिक हेयर होते हैं इनके स्किन के ऊपर, अब ठंड का मौसम है, ठंड में ये रहते हैं, तो अगर स्किन के ऊपर, जैसा हम तो जैकेट पहन लेते हैं लेकिन जानवर जैकेट कहाँ पहन पाएगा, ठीक है, तो इनके जो बहुत सारे हेयर्स होते हैं स्किन के ऊपर, वो इनको मदद करता है गर्म रहने में, ठीक है, और ज्यादा ठंड ना लगे इसलिए।
तो किस तरीके से यूजफुल हो गई ये मैं तुम्हें बता दिया। अब यहाँ पे देखो कैन यू टेल करके कुछ पूछा और बोला हमें एडेप्टेशन इन एरियल एनिमल्स। तो एरियल एनिमल्स हम किस एनिमल्स को कहते हैं? वो एनिमल जो हवा में उड़ सकता है। तो देखो क्या बोला है, what is the main difference between vehicles on the road and aeroplane. Aeroplane हवा में उड़ता है, व्हीकल जमीन पे चलता है, इनमें मेन डिफरेंस क्या है? तो शेप अगर तुम देखोगे ध्यान से तो हमारे जो नॉर्मल गाड़ी होते हैं कुछ ऐसे होते हैं या फिर कुछ ऐसे होते हैं, लेकिन जो एरोप्लेन होता है वो कुछ ऐसा होता है, एम आई राइट? वो कुछ ऐसा होता है। तो शेप का डिफरेंस है, ठीक है, और, और भी डिफरेंस है, ठीक है, कहाँ इंजन होता है वगैरह। The spindle shaped body of the birds also minimizes the resistance of the air while flying. तो ये जो एरोप्लेन था वो कुछ ऐसा शेप का था, ठीक है, ऐसा शेप का था। अब ये क्या होता है ना, इस शेप से ना इनको हवा में उड़ने में मदद मिलती है। और सेम अगर तुम बर्ड को भी देखोगे ना तो बर्ड भी कुछ वैसा ही है, उड़ने के टाइम कुछ ऐसा ही दिखता है तुम्हें, ठीक है। और यहाँ पे इसके पंखा जाते हैं और ऐसा उड़ता है बर्ड। तो ये जो होता है ना, ये इनको एयर में मिनिमम रेजिस्टेंस देता है। रेजिस्टेंस इस शब्द का मतलब है रुकावट, तो बहुत कम रुकावट होता है हवा में उड़ने के time. With hollow bones, a body covering of feathers and modification of forelegs into wings, their body is light in weight and adapted for flying. अब इसका मतलब, इसका इश्क नहीं, इसका मतलब क्या है मैं कहना चाह रहा हूं कि हॉलो बोन्स मतलब इनके जो बोन्स होंगे, मान लो ये बोन है तो अंदर से ना ये हॉलो होंगे, अंदर से ऐसे खाली होंगे, भरे नहीं होंगे, अंदर से खाली होंगे, ठीक है, इसको हम बोलते हैं हॉलो बोन्स, ठीक है। फिर कह रहा है बॉडी कवरिंग ऑफ फेदर्स। अब इनका जो बॉडी ऊपर स्किन का बहुत मोटा लेयर नहीं है हमारी तरह, ठीक है, इनके क्या है फेदर्स है, फेदर से क्या होता है ये हल्के हो जाते हैं। अच्छा, मॉडिफिकेशन ऑफ फोर लेग्स। अब देखो हमारे ना चार लिम्स है, जिसमें से दो को हम हाथ कहते हैं, दो को हम पैर कहते हैं, इसको हम लिम्स बुलाते हैं, एल I am B S मैं लिख देता हूं यहाँ पे, जिससे आपको पता चलेगा। तो हमारे कितने लिम्स होते हैं, चार लिम्स होते हैं, जिसमें दो को हम हाथ बुलाते हैं, ठीक है, और दो को हम क्या बोलते हैं, लेग्स बुलाते हैं। तो इनके जो फोर लेग्स होते हैं, जो आगे वाले जो लिम्स हैं, वो किसमें कन्वर्ट हो गए हैं, वो मॉडिफाई हो गए हैं विंग्स में, जो कि इनको उड़ने में मदद करता है। और इन सब के कारण इनका वजन बहुत हल्का हो जाता है और आसानी से ये अपने आप को एडेप्टेशन कर पाए हैं कि ये उड़ सके। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा है, the body of insects also is light in weight and tapers at both the end. जो इंसेक्ट्स होते हैं उनकी भी बॉडी कैसी होती है, लाइट होती है वेट में और टैपर होती है एंड की तरफ, टैपर मतलब पतली होते चली जाती है एंड की तरफ, ठीक है। They can fly with two pairs of wings and also walk with six stick like legs. तो ये चार uh, जो इनके जो इनके जो पांव होते हैं छोटे, उनसे ये चल सकती है, और जो विंग्स होते हैं इंसेक्ट्स उससे उड़ पाती है, ठीक है। Bats can fly with the help of patagium. अगर तुमने एक बैट देखा होगा तो उसका कुछ ऐसा वाला पार्ट होता है, Am I right? कुछ ऐसा वाला पार्ट होता है। तो ये वाला जो पार्ट है ना, ये वाला जो मैं अभी मार्क कर रहा हूं ऐसे, ठीक है, ये जो पार्ट है इसको हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों, इसको हम पेटाजियम कहते हैं, ठीक है। तो पेटाजियम तुम्हें समझ में आ गया। A thin fold of skin between the fore legs and the hind legs. तो फोर लेग्स और हिंड लेग्स के बीच में एक थिन फोल्ड होता है स्किन का, मतलब स्किन से ही बना होता है वो, ठीक है। Observe the various birds and insects in your area. तो जो बेसिकली जो हमारे जो बैट होते हैं पेटेजियम की मदद से उड़ पाते हैं, और बाकी आपको बोला है कि आप और भी इंसेक्ट्स वगैरह पे थोड़ा नजर रखो कि क्या कर रहे हैं वो लोग, ठीक है, चटनी नहीं बना के खाना उनका। अब देखो एडेप्टेशन इन रेप्टाइल्स, हमारा जो लास्ट टॉपिक है वो क्या है कि रेप्टाइल्स में कैसे एडेप्टेशन हुआ और फिर adaptation for food in animal, जो कि बड़ा टॉपिक नहीं है, और ये फिर खत्म हो जाएगा, ठीक है, ज्यादा कुछ है नहीं फिर। अब देखो एडेप्टेशन इन रेप्टाइल्स में क्या बोला है, ऑब्जर्व करो from the long distance how snakes and earthworm creep. Creep मतलब होता है रेंगना, अपने बॉडी को जमीन पर टच करके आगे बढ़ना, घिसर घिसर के, ठीक है, तो उसको हम लोग बोलते हैं रेंगना बेसिकली, ठीक है। तो which organs do they use for creeping, किस चीज का इस्तेमाल करते हैं चलने के लिए, क्या इनके पास पांव होता है या नहीं होता, तुम्हें सर्च करना है, ठीक है, इस बारे में। Are there any special changes for that purpose, क्या इनके अंदर कोई स्पेशल चेंजेस होता है कि ये रेंग सके। Note any such changes. Animals like house lizard, garden lizard, crocodile use their muscles for creeping. ये जो एनिमल्स होता है अपने मसल्स का इस्तेमाल करता है क्रिप करने के लिए, रेंगने के लिए। Similarly they show adaptation in skin, soles, feet, body colour etcetera. इनके अंदर और भी एडेप्टेशन दिखता है, जैसे कि इनकी जो स्किन होती है अगर उसको देखोगे तो बाकियों से अलग है, ठीक है। देखो ये इसकी जो स्किन है ऊपर देखो कुछ अलग सा ही है जो इनको प्रोटेक्ट करने में हेल्प करता है। सांप को भी अगर देखोगे तो कुछ अलग चेंजेस है स्किन के अंदर, इनके पाँव के अंदर कुछ चेंजेस होते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए बोला है the house lizard and monitor lizard have clawed toes and thin soles where the snake have a scaly skin, ठीक है। तो क्या कह रहा है कि एग्जाम्पल के लिए जो आपके घर में जो लिजार्ड रहती है या फिर जो मॉनिटर लिजार्ड्स है उनके पास कैसा क्लॉड टोज होता है। अभी क्लॉड मतलब मैंने तुम्हें थोड़ी देर पहले बताया था कि क्लॉज होंगे ऐसे, ठीक है, जैसे शेर वेर का होता है ना चीर फाड़ करने के लिए, तो क्लॉड टोज होते हैं इनका, ठीक है। एंड हैव थीन सोल्स, इनके जो सोल्स होते हैं वो थीन होते हैं। अच्छा, जो बदक में था वो क्या था, वो क्या था बदक में जो हमने पढ़ा था वो वेब्ड टोज था, ठीक है, याद रखना, तो कंफ्यूज नहीं होना वेब्ड और क्लॉड में। Clawed, where the snakes have scaly skin, जो स्किन स्नेक्स होते हैं उनका जो स्किन होता है वो स्केल से होता है, स्केल जैसा होता है, जैसे मछलियों का कैसा स्केल्स होता है उस तरीके से इनका स्केल्स होता है, और ये अपने स्किन को कुछ समय बाद ऐसे छोड़ भी देता है और फिर नया स्किन आता है इनके ऊपर, ठीक है। अब देखो यहाँ पे लास्ट बचा है adaptation in foods and animals, और उसके बाद हमें आ, थोड़े से दो टॉपिक और रह जाएंगे। तो एनिमल्स जो कि खाना कैसे खाते हैं, तो हम अलग अलग एनिमल्स अलग अलग तरीके से खाते हैं। जैसे कि हार्बीवोर्स जो क्या करते हैं घास खाते हैं, ठीक है। कार्निवोर्स जो होते हैं वो क्या खाते हैं, वो किसी दूसरे जानवर को खाते हैं। तो अलग अलग प्रकार के स्पेशल एडेप्टेशन देखा जाता है हर एक कैटेगरी में कि वो किस तरीके से अपने खाने को लेंगे, अपने खाना खाने की प्रक्रिया को कैसे आसान बनाएंगे।
अब इसके बारे में हम ज्यादा डिटेल में डिस्कस करेंगे एक चैप्टर फिफ्थ या सिक्स चैप्टर है जिसका नाम है न्यूट्रिशन, उसके अंदर, ठीक है। अभी watch the programs on channels like National Geographic, Wild Discovery, ये सब अगर आप देखोगे तो इस चीज के बारे में आपको ज्यादा जानकारी मिल जाएगा, ऐसा बोला गया है। अब ये वाला जो चार्ट है ये तुम्हें इंटरनेट से सर्च करना है, तुम्हें पता है शार्प टीथ कौन सा एनिमल का होता है, तुम यहाँ पे करोगे भरोगे, ठीक है। उसके बाद ऐसे ये करना है, फिर ये सर्च करना है और फिर ये सर्च करना है। मतलब मान लो तुम कैसे करोगे, short beak animals having short beak, फिर लिखोगे शॉर्ट बिक एनिमल्स एडेप्टेशन, ऐसे करके आप सर्च करोगे तो आपको मिल जाएगा। और ये आपको कंप्लीट करना है, ये आपका छोटा सा होमवर्क। अब देखो थोड़ी थोड़ी सी चीजें मैं तुम्हें दूंगा ना तब मजा आएगा, तुम भी कुछ करोगे ना तो ज्यादा बेटर स्टडी होगी। अब देखो यहाँ पे लिखा है adaptation for blending with the surrounding, surrounding के साथ ब्लेंडिंग, ब्लेंडिंग मतलब खुद को मिक्स कर लेना, उसमें ढाल लेना। तो ऐसे भी कुछ एनिमल्स होते हैं जिनके अंदर कुछ कैरेक्टरिस्टिक होती है जिसके कारण वो खुद को सराउंडिंग के हिसाब से ढाल सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए देखो क्या है, we can not easily spot a colourful butterfly, lizard और grasshopper, they get camouflaged. इसका अर्थ क्या है मैं बताता हूं। Amidst grasses, parts of the plant like stem, leaves, flowers, etc. That is because their colors blend with those in the surrounding. अब कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं ना जिनका जो कलर होता है वो सराउंडिंग के हिसाब से ही होता है, मतलब उनका जो कलर और आसपास का सराउंडिंग वो दोनों सेम है, आप आसानी से नहीं पता कर पाओगे। जैसे मान लो एक हरे भरे घास में एक ग्रास ऊपर है जो ग्रीन कलर का है, अब आप इसको आसानी से पहचान नहीं सकते हो, तो ये यहाँ पे बोला गया है, ठीक है। Changes that takes place in various organs in the life process of organism that enable them to live, feed, reproduce to perpetuate. Perpetuate मतलब क्या होता है, लंबे समय तक कंटिन्यू करते रहना, themselves and protect themselves from their enemies in, uh, in specific surrounding depending upon the habitat and its geographical condition is called as adaptation. अब देखो यहाँ पे एक चीज लिखा है कि एडेप्टेशन मतलब क्या होता है, तो अपने आप को अपने सराउंडिंग के हिसाब से बदल लेना, जिस कारण से क्या होगा, तुम अपने खाना हासिल कर सकते हो, अपना रहना हासिल कर सकते हो, ठीक है, और रिप्रोड्यूस कर सकते हो। रिप्रोड्यूस कर सकते हो मतलब अपने जैसा दूसरा प्रोड्यूस कर सकते हो और लंबे समय तक तुम्हारा जनरेशन चलता रहेगा। ये सब चीज को हम एडेप्टेशन कहते हैं। अब एडेप्टेशन जो है ना वो एक सडन प्रोसेस नहीं है, मतलब तुरंत नहीं होता। मतलब अच-, अभी अचानक से गर्मी हो गई तो मैं गर्मी में रहने जैसा बन गया, अरे मेरे पसीने छूट जाएंगे। अचानक से ठंड हो गया तो मेरे बाल वाल आ गए ऊपर और मैं प्रोटेक्ट हो गया, नहीं, ऐसा तुरंत नहीं होता है। ये एक लॉन्ग प्रोसेस है, ठीक है। ये ग्रेजुअल मतलब स्लो और कंटिन्यूअस प्रोसेस है जो धीरे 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 होता रहता है और इसमें सालों लग जाता है। अब देखो यहाँ पे बच्चों एक चीज बोला है, एक साइंटिस्ट के बारे में बताया जिसके बारे में आप टेंथ स्टैंडर्ड में और ज्यादा डिटेल में पढ़ोगे, Darwin's theory of evolution. Tenth eleventh twelfth में आप डिटेल में पढ़ोगे अगर आप बायो रखते हो तो।
तो देखो इनका पूरा नाम है चार्ल्स डार्विन, ठीक है। ये एक बायोलॉजिस्ट है, मतलब बायोलॉजी की स्टडी करते थे। इन्होंने numerous type of plants and animals की स्टडी की और इन्होंने सजेस्ट किया कि वही ऑर्गेनिज्म सर्वाइव कर पाएंगे जिनके पास कैपेसिटी है बेस्ट अपने आप को ढाल लेने की बदलते हुए एनवायरनमेंट के हिसाब से। मतलब जो अपने आप को बदल बदल पाएगा, जो अडेप्ट कर पाएगा एनवायरनमेंट में होने वाले चेंजेस को, वही सर्वाइव कर पाएगा, और जो ऐसा नहीं कर सकता वो सर्वाइव नहीं कर पाएगा। और इस चीज को इन्होंने बोला सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, जो फिट है वो सर्वाइव करेगा, जिएगा, और जो फिट नहीं है वो मर जाएगा, ठीक है। This is Darwin first principle, ये डार्विन का पहला प्रिंसिपल है, ठीक है। और इसको इन्होंने कहा थियरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन। इसको एक बुक जिसका नाम था ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, इसमें इन्होंने पब्लिश किया था। तो in an organism is born with a new beneficial characteristic and he is able to survive this changes is preserved in the next generation. This is called Darwin's second principle. अभी सेकंड प्रिंसिपल डार्विन का क्या है कि एक ऑर्गेनिज्म जिसने अपने आप को अडेप्ट कर लिया है वो रिप्रोड्यूस करेगा, उसका एक बच्चा प्रोड्यूस होगा और उसका जो बच्चा प्रोड्यूस होगा वो उस कैरेक्टरिस्टिक के साथ प्रोड्यूस होगा और वो आगे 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 चलता जाएगा वो कैरेक्टरिस्टिक। ये डार्विन का सेकंड थ्योरी था। मैं थोड़ी कहानी समझाता हूँ तुम्हें। डार्विन जो थे वो बड़े यंग एज में एक समुद्र यात्रा पे चले गए और वो एक आइलैंड पे रुके। उस आइलैंड मतलब एक पहाड़ जो पानी के बीच में है, समुद्र वगैरह के आसपास साइड में कहीं है। तो एक आइलैंड में रुके और उस आइलैंड में उन्होंने बहुत सारे एनिमल्स और प्लांट्स पे स्टडी करी और उन्होंने एक बुक लिखा ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, जिसमें उन्होंने नेचुरल सिलेक्शन की जो थ्योरी थी, जो हमने दो चीजें जिसमें से देखी, उसके बारे में जिक्र किया। सिंपल, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स। अब देखो यहाँ पे कुछ चीजें लिखी हैं तुम्हें, मैं जब ये वाला पता पढ़ाऊंगा ना, एक्सरसाइज जब पढ़ाऊंगा अगले लेक्चर में, तब मैं तुम्हें बताऊंगा कि इसको याद रखने की टेक्निक क्या है। तब तक तुम अपना रिसर्च कर सकते हो। तो देखो क्या बोला है, why are living things classified, क्यों हम लिविंग थिंग को क्लासिफाई करते हैं? क्लासिफाई करने का कारण यह है कि दुनिया में बहुत सारे लिविंग थिंग्स है, प्लांट्स बहुत सारे हैं, एनिमल्स पूरे बहुत सारे हैं। तो अगर मैं उनको एक एक करके पढ़ते गया ना, इसकी क्या कैरेक्टरिस्टिक है, इसकी क्या कैरेक्टरिस्टिक है, तो मेरी पूरी उम्र कम पड़ जाएगी, मेरे सात पुश्तों की उम्र कम पड़ सकती है। तो इट इज नॉट पॉसिबल। तो हम ग्रुप बना के पढ़ेंगे, इसलिए ग्रुप बना के पढ़ना आसान हो जाएगा। टू मेक इट इजी हम एनिमल्स को क्या करेंगे, लिविंग थिंग्स को हम क्लासीफाई करेंगे। फिर क्या बोल रहा है, which are the criteria used for classification of plants and animals, तो वही तो हमें पढ़ना है, ठीक है। अब देखो क्या बोला है, it is difficult to study and remember all the organisms in the diverse living world at same time, classification help with respect. उस सवाल का जवाब है जो मैं तुम्हें ऑलरेडी बता दिया। Different scientist have used different criteria and independently classified the plants and animals. तो अलग-अलग साइंटिस्ट ने अलग-अलग क्राइटेरिया यूज किया, अलग-अलग तरीके से प्लांट्स और एनिमल्स को क्लासिफाई करने की मदद कोश-, कोशिश की है। A hierarchy is formed in the classification that, uh, starts with kingdom Animalia or kingdom Plantae, further groups and subgroups and formed depending upon the basic similarities and differences. This is called as hierarchy of classification. अब ये सब का मतलब मैं तुम्हें समझाता हूं, लेकिन सबसे पहले हायरार्की शब्द का मतलब क्या है। हायरार्की शब्द का मतलब है कि किसी भी चीज को जिसमें हम लेवल्स बना सके, समझ रहे हो, फॉर्मिंग मेनी लेवल्स, समझ रहे हो। जैसे मान लो मैंने कहा ह्यूमंस, ठीक है, फिर मैंने कहा ह्यूमंस कैन बी मेल, ठीक है, ह्यूमन कैन बी फीमेल, और मैंने कह दिया कि एक और हो सकता है अदर। अब मैं इसमें मेल्स में कह सकता हूँ कि कोई हो सकते हैं जो थिन होंगे, ठीक है, मैं कह सकता हूँ कोई होंगे जो फैट होंगे, ठीक है, मैं कहूंगा कुछ होंगे जो मतलब इनके बीच में आएंगे। तो ऐसे मैं लेवल बनाते जा रहा हूँ, इसको हायरार्की बोला जाता है। तो क्या होता है ना कि हायरार्की ऐसे बनाया गया कि एक किंगडम एनिमेलिया जिसमें सारे एनिमल्स होंगे, और एक बना किंगडम प्लांटे जिसमें सारे प्लांट्स होंगे, और इनके नीचे लेवल्स बनाए गए, ठीक है, based on the similarity and the differences, कि कौन किसके साथ कितना सिमिलर है और कौन किससे कितना डिफरेंट है। तो जो सिमिलर है उसको एक ग्रुप में डाला गया, जो डिसिमिलर उसको अलग किया गया, तो ऐसे एक लेवल बनाए गए। तो उसी को हम क्या बोलते हैं, हायरार्की ऑफ क्लासिफिकेशन। अब ये कैसे होता है, किंगडम, किंगडम के नीचे होता है फाइलम, फाइलम के नीचे क्लास, क्लास के नीचे ऑर्डर, ऑर्डर के नीचे फैमिली, फैमिली के नीचे जीनस और उसके नीचे स्पीसीज। कैसे याद रख सकते हैं बच्चों, सोचो, तुम्हें इसका टेक्निक लगाना है। तो मैंने कुछ बनाया था जो मैं तुम्हें अगले लेक्चर में बता दूंगा, और इंटरनेट पे बहुत सारे अवेलेबल है तो वहां से भी तुम लर्न कर सकते हो, अगले लेक्चर में मैं सिखाऊंगा। अब देखो यहाँ पे किसी चीज के बारे में बात किया, binomial nomenclature by Carl Linnaeus. मैं समझाता हूं तुम्हें। इमेजिन करो कि तुम्हारे क्लास में चार स्टूडेंट है जिनका नाम कबीर और किरण है। अब उनको अगर तुम बोलते हो कबीर, चारों खड़े हो जाएंगे, किरण, चारों खड़े हो जाएंगे। तो तुम क्या करोगे, उनका पूरा नाम लोगे, कबीर झा, किरण पाटिल, ऐसे करके तुम बुलाओगे तो उससे वही उठेंगे। तो इसी तरीके से बहुत सारे एनिमल, एनिमल जैसा मान लो कि अब मैंने मान, मान लिया, मान लिया डॉग, तो डॉग में भी बहुत सारे टाइप के डॉग है, ठीक है। अगर मैं बोलूं मैंगो, मैंगो में बहुत है, हापुस है, लंगड़ा है, बहुत सारे मैंगो है। तो खाली मैंगो बोल देने से तो हम क्लासीफाई नहीं कर सकते, कुछ तो एक ऐसा सिस्टम चाहिए जिसमें सारे मैंगो को जगह मिले, ठीक है। तो इसीलिए जो तरीका हम यूज करते हैं वो है बाइनोमियल नोमेनक्लेचर, ठीक है। नोमेनक्लेचर मतलब होता है नामकरण। अब बाइनोमियल मतलब बाई मतलब होता है दो, जिसमें हम दो चीजों का ध्यान रखेंगे। तो देखो क्या है वो दो चीजें। तो बाइनोमियल नोमेनक्लेचर जो होता है ना बच्चों, वो दो पार्ट से बना होता है। इसका जो पहला पार्ट होता है वो होता है जीनस, और जो सेकंड पार्ट होता है वो होता है स्पीसीज। अभी समझ में आ जाएगा और इसके बारे में डिटेल में आप हायर स्टैंडर्ड में पढ़ोगे। तो याद रखना, बाइनोमियल नोमेनक्लेचर से हम एनिमल्स को क्लासीफाई करते हैं, जो दो पार्ट से होता है। बाइनोमियल दो, दो चीजों का इस्तेमाल किया जा रहा है, एक होता है जीनस, दूसरा होता है स्पीसीज, ठीक है। All identified organisms have been assigned a binomial name as per the guidelines. तो सभी जो भी आइडेंटिफाइड एनिमल्स और स्पीसीज है, प्लांट्स है, जिनको भी हमने आइडेंटिफाई कर लिया, जिनको हम, जिसके बारे में हमें जानकारी है, उसको हम ना बाइनोमियल नोमेनक्लेचर के हिसाब से क्या करते हैं, क्लासीफाई करते हैं। और इसके लिए जो हम गाइडलाइन इस्तेमाल किया जाता है वो इंटरनेशनल कोड ऑफ नोमेनक्लेचर ने दिया है, और आई थिंक ये कार्ल लिनस ने दिया था, ठीक है। यहाँ पे लिखा होगा कहीं पे, अब पता नहीं कहाँ लिखा है, लेकिन ये कार्ल लिनस ने दिया था, मेरे को जितना पता है, ठीक है। All the living organisms of a species are so similar that irrespective of the differences, color, height and da, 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 form new individual like themselves. For example, domestic cat, जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि हालांकि एक ऑर्गेनिज्म है जो कि डॉग ही है, लेकिन उसके अंदर बहुत सारे टाइप है, कैट है उसके अंदर बहुत सारे टाइप है, तो इसलिए हमें इस सिस्टम का इस्तेमाल करना हमारे लिए जरूरी है। अब यहीं पे कहीं तो कार्ल लिनस लिखा हुआ था, मुझे याद नहीं आ रहा। हाँ देखो, नॉमेनक्लेचर बाय कार्ल लिनस, मैं बोला ना मुझे याद नहीं आ रहा है। <laughs> एक्चुअली मैं पूरी रीडिंग कर लेता हूँ तुम्हें पढ़ाने से पहले कि कुछ भी मिस ना हो। अब चलो, और जो इंपॉर्टेंट है वो तो मैं बता ही देता हूँ। अब देखो यहाँ पे क्या हुआ है, ये कुछ एग्जाम्पल दिए हैं, तुम कर सकते हो। जैसे डॉग के लिए जो साइंटिफिक नेम है वो है कैनिस ल्यूपस फेमिलियरिस, फिर काउ के लिए जो है बॉस ट्यूरस, और फिर देखो यहाँ पे जवार के लिए जो है सॉर्गम बाई कलर, ठीक है, हिबिस्कस के लिए जो है हिबिस्कस रोजा साइनसस। तो एक इसमें जीनस होगा और एक क्या होगा, स्पीसीज होगा। तो अब तुम्हें बताना है कि इसमें जीनस कौन सा है, किसका स्पीसीज है, क्या ये जीनस है और ये स्पीसीज है, या फिर ये जीनस है और ये स्पीसीज है, तुम्हें ये पता करना है। एक छोटी सी जानकारी यहाँ पे दी हुई है कि 29 अप्रैल जो होता है उसको वर्ल्ड फ्रॉग डे करके मनाया जाता है, ठीक है। तो किलिंग और harming frog is prohibited by wild life protection act. तो तुम फ्रॉग को मार नहीं सकते या फिर उसको हार्म नहीं पहुंचा सकते, एक लॉ है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के खिलाफ आपके ऊपर कार्रवाई की जाएगी, पुलिस आपके ऊपर एक्शन ले सकता है। तो यहाँ पे बच्चों सारा थ्योरी मैंने आपको लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन कर दिया। कुछ चीजें हैं जिसके बारे में मैंने आपको बताया कि मैं आपको सिखाऊंगा। तुम्हें मुझे कमेंट करके बताना है कि क्या मैं तुम्हें ऐसे ही पूरा एक्सरसाइज एक वीडियो में एक्सप्लेन कर दूं ऊपर ऊपर से कि इसका आंसर क्या है, उसका आंसर क्या है, ठीक है, या फिर ऐसा मैं नहीं करूं, ये तुम मुझे बता सकते हो कि तुम खुद कर लोगे। जो भी तुम्हारा आंसर होगा तुम मुझे प्लीज बता देना और उसके अकॉर्डिंगली मैं अगला वीडियो बनाऊंगा। और फिर अगर तुम्हारा जैसे आएगा वीडियो रिप्लाई कर देना, 24 टू 48 आवर्स में इंतजार करूंगा। फिर हम लोग plants and structure and function ये वाला पार्ट, ये वाला जो चैप्टर है इसको हम स्टार्ट करेंगे और हम सीरियल नंबर से जाएंगे। अच्छा, साथ ही साथ अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि भैया सेकंड चैप्टर नहीं हमारे स्कूल में तो फिफ्थ चैप्टर पढ़ा रहे हैं, तो आप फिफ्थ चैप्टर पढ़ाओ, ऐसा भी कुछ है तो तुम मुझे कमेंट करके बता सकते हो। देखो बच्चों, दो चीजें मैं तुम लोगों से कहना चाहता हूँ। डेली सुबह 6 बजे एक मोटिवेशनल वीडियो मैं डालता हूँ, उसको जरूर देखना, 1-2 मिनट का होता है, और उसको शेयर करना, और ये वीडियो भी अपने फ्रेंड्स तक शेयर करना। पूरी प्लेलिस्ट बना के डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया है, तो तुम उसको चेक कर सकते हो और शेयर कर सकते हो। Thank you so much, happy learning.